स्तोत्र बावन, इक्यावन। पापी का पतन। संगीत निर्देशक के लिए एक मस्कील, दाऊद का। ये उस समय का है जब एदोमी दोएग ने साउल के पास आकर उसे खबर दी कि दाऊद अबीमेलेक के घर में घुसा है। विधर्मी, अत्याचारी, तुम अपनी दुष्टता की डींग क्यों मारते हो? तुम दिन भर षड्यंत्र रचते हो। कपटी, तुम्हारी जीभ तेज उस तरह जैसी है। तुमको भलाई की अपेक्षा बुराई और सत्य की अपेक्षा झूठ अधिक प्रिय है। कपटी जिह्वा, हर विनाशकारी बात तुमको प्रिय है। इसलिए ईश्वर सदा के लिए तुम्हारा विनाश करेगा। वो तुमको तुम्हारे तंबू के भीतर से छीन लेगा। वो जीवन लोक से तुम्हारा उन्मूलन करेगा। धर्मी देखेंगे और दंग रह जाएँगे। वे ये कहते हुए इसका उपहास करेंगे, इस मनुष्य को देखो, इसने ईश्वर को अपना आश्रय नहीं बनाया था। इसे अपनी अपार संपत्ति का भरोसा था और ये अपने कुकर्मों की डींग मारता था। परंतु मैं जैतून के हरे भरे पेड़ की तरह ईश्वर के घर में लगा हुआ हूँ। मैं प्रभु की सत्य प्रतिज्ञता का सदा सर्वदा भरोसा करता हूँ। ये कार्य तेरा ही है, इसलिए मैं सदा तेरी स्तुति करूँगा और तेरे भक्तों की मंडली में तेरे नाम की भलाई का बखान करूँगा।